नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका let's crack UPSC CSE के हिंदी माध्यम के इस प्लेटफॉर्म पे। तो pm Express की हमारी यात्रा चल रही थी और चलते चलते अब हम dr manmohan singh की चर्चा करने वाले हैं। इसके पहले कि क्लास की शुरुआत करें, ज़रूरी सूचनाएं आपके साथ शेयर कर लेते हैं। यदि Unacademy की बात करें तो प्रत्येक वर्ष तीन में से एक सिलेक्शन Unacademy के प्लेटफॉर्म से होते आया है। ये प्रतिज्ञा Batch है जिसका सीधा प्रसारण मुख-, मुखर्जी नगर से लाइव आपको मिलेगा। ये एक July से Batch स्टार्ट हो चुकी है। फिर ये है हमारा nothing can stop you from chasing your UPSC CSE dreams. ये कुछ ऑप्शनल बैचेस के बारे में जानकारी है। यदि आप इनमें से किसी में भी एनरोल कराना चाहते हैं तो आप एम के लाइव रेफर कोड का यूज़ अवश्य करें। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। अब चलिए जरा क्लास की शुरुआत करते हैं dr manmohan singh के साथ। देखिए, प्रधानमंत्री Express में चर्चा करते करते जो हमारी Express है वो एक नए प्रधानमंत्री तक आ गई है। इसके पहले कि हम आज की बातें शुरू करें, जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि अब तक भारत ने क्या-क्या देखा है, कौन-कौन से स्टेशन पे रुकी है। तो हमने देखा था कि आज़ादी के बाद भारत के जो पहले प्रधानमंत्री हैं, या यूँ कहें कि अंतिम प्र-, अंतरिम प्रधानमंत्री ही भारत के पहले प्रधानमंत्री बनते हैं, पंडित नेहरू। उन्नीस सौ चौंसठ में जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनते हैं गुलजारी लाल नंदा, और उसके बाद के कामराज प्लान और उसी के तहत बनते हैं भारत के अगले प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री। फिर हमने देखा कि लाल बहादुर शास्त्री की मात्र डेढ़ वर्षों में ही मृत्यु जब हो जाती है ताशकंद के समझौते के दौरान, तो देश को नई प्रधानमंत्री मिलती हैं, देश की पहली महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी। और इंदिरा गांधी का जो टेन्योर था, जब पचहत्तर, अ, उन्नीस सौ पचहत्तर में उन्होंने आपातकाल लगा दिया और सतहत्तर में जब पुनः चुनाव हुए तो जनता दल की सरकार बनी और प्रधानमंत्री बनते हैं मोरारजी देसाई। क्योंकि ये गठबंधन की शर-, सरकार थी तो इनको गठबंधन में जो सहयोग कर रहे थे उनका नाम था आपका चौधरी चरण सिंह। बाद में चौधरी चरण सिंह अपना जो, अ, कहीं ना कहीं जो समर्थन है वापस ले लेते हैं और congress के सहयोग से फिर वो बन जाते हैं प्रधानमंत्री। उसके बाद हमने देखा कि पुनः देश में इंदिरा गांधी की वापसी हुई और उन्नीस सौ चौरासी में उन्हीं के जो अंगरक्षकों द्वारा उनकी हत्या कर दी गई और उसके बाद भारत में भारत के सबसे युवा जो प्रधानमंत्री हैं राजीव गांधी, उनका कार्यकाल शुरू हुआ। राजीव गांधी के समय में हमने देखा कि कई सारे ऐसे फैसले लिए गए जो कहीं ना कहीं एक्सट्रीम लेवल के भी थे, जैसे, अ, जो श्रीलंका में जो है सेना भेजना, मालदीव और सेशल में जो I R, अ, पॉलिसीज थी उस समय की, राइट। इसके अलावा बहुत सारे स्कैम्स, इसमें हम लोगों ने चर्चा की थी बोफोर्स स्कैम की भी। और इसके बाद फिर से congress की सरकार गिरती है और एक गठबंधन वाली सरकार सामने आती है और नेता बनते हैं वीपी सिंह, जो कभी राजीव गांधी के ही वित्त मंत्री हुआ करते थे।
हालांकि ये भी एक गठबंधन की सरकार थी। गठबंधन सरकार में समर्थन दे रहे चंद्रशेखर ने जब अपना समर्थन वापस लिया और चंद्रशेखर congress की मदद से देश के प्रधानमंत्री बनते हैं। फिर देखा था हमने कि चुनाव प्रचारों में ही राजीव गांधी की हत्या हो जाती है। फिर से भारत में congress की वापसी, पीवी नरसिम्हा राव देश के प्रधानमंत्री। पीवी नरसिम्हा राव के समय हम लोगों ने चर्चा की थी कि उस समय देश एक वित्तीय संकट से बहुत बुरी तरीके से जूझ जूझ रहा था और उस संकट से उबारने में पीवी नरसिम्हा राव के सहयोगी रहे उनके वित्त मंत्री dr manmohan singh. तो dr manmohan singh जब देश के प्रधानमंत्री बनते हैं, dr manmohan singh से हम आज अपनी बात शुरू करने वाले हैं। खैर, पीवी नरसिम्हा राव के बाद अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी का कार्यकाल हमने देखा, मात्र तेरह दिनों की सरकार, राइट। इसी बीच दो सरकारें और बनी, देवगौड़ा और आई के गुजराल। पुनः अटल बिहारी वाजपेयी जी की वापसी और इसके बाद देश में आती है फिर से congress की सरकार और dr manmohan singh बनते हैं देश के प्रधानमंत्री। तो आज के लेक्चर में, आज की चर्चा में हम और आप बात करने वाले हैं भारत के एक ऐसे प्रधानमंत्री की जो अर्थशास्त्री हैं, एकेडमिशियन हैं, ब्यूरोक्रेट हैं, स्कॉलर हैं, राइट। तो कहा जाता है कि एक ऐसे अर्थशास्त्री जिन्होंने शायद उन्नीस सौ इक्यानवे में देश को उस इंजन पे बिठा दिया, उस इंजन की तरफ मोड़ दिया, या कहा जाए उस ओर इंगित कर दिया जहां आज हमारी अर्थव्यवस्था उसी डायरेक्शन में जा रही है। और कहा जाता है कि ऐसे वित्तीय संकट से उबारा, नहीं तो कहीं ना कहीं भारत कंगाली में चला जाता या आ, कह लीजिए बिकवाली के दौर में चला जाता। क्या थे वो सारे सिनेरियो? आज की चर्चा dr manmohan singh के बारे में। dr manmohan singh के बारे में चर्चा की शुरुआत हम उनके बिल्कुल प्रारंभिक जीवन से करते हैं। देखिए, इनका जन्म जो है अविभाजित पंजाब में, पंजाब की एक जगह है जो मतलब पाकिस्तान वाला पंजाब है, गह गह में, जब ब्रिटिश भारत में जो पंजाब था, मतलब पाकिस्तान वाला जो पंजाब है, वहाँ पे जो है इनका जन्म हुआ था, ठीक है। देखिए, इनके पिता हैं गुरमुख सिंह और माँ है अमृत कौर। इसके बाद क्या होता है कि जब ये बहुत छोटे रहते हैं तो इनकी माता जी की मृत्यु हो जाती है। ऐसे में जो इनका लालन पालन है वो इनके ग्रैंड पेरेंट्स ने किया है। बहरहाल आज़ादी के बाद जब विभाजन का दौर चल ही रहा था तो जो इनकी फैमिली है वो इंडिया शिफ्ट हो जाती है, राइट। तो ये लोग इंडिया में आ जाते हैं। तो भारत के विभाजन के बाद जब ये इंडिया में आए तो इन्होंने हिंदू कॉलेज अमृतसर से पूरा अपना अध्ययन किया। फिर बाद में पंजाब विश्वविद्यालय में दाखिला लिया और अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमी, इकोनॉमी का अध्ययन किया, स्नातक किया यानी बीए किया, एमए किया। उसके बाद कैम्ब्रिज गए पढ़ाई करने के लिए, राइट। उसके बाद हमने देखा उन्होंने डीफिल जो डिग्री है इसके लिए ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में गए, जहां वे नॉफेल्ड कॉलेज के सदस्य भी बनते हैं, राइट। आप देखेंगे अगर इनका करियर देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि करियर में एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक एक माइलस्टोन ही जुड़ रहे हैं, जो कहीं ना कहीं इनका करियर को चार चांद लगाते जा रहे हैं। जितने भी की पोस्ट कह ले, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट की पोस्ट, सब कुछ डॉक्टर सिंह ने देखा हुआ है। देखिए उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी नाइन यानी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ इकहत्तर के तक ये दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स यानी दिल्ली विश्वविद्यालय के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रोफेसर भी थे। तो जैसे हम लोगों ने लेक्चर के शुरू में ही आपसे चर्चा की ना कि एकेडमिशियन भी हैं, प्रोफेसर भी हैं, ब्यूरोक्रेट भी हैं, राइट। तो अब देखिए कि शुरू से ही बिल्कुल एकेडमिक वाला जो इनका जीवन है, जो इकोनॉमी के ही यानी अर्थव्यवस्था के ही सराउंड में घूम रहा है। बहरहाल ये प्रोफेसर भी रह चुके। अब हम देखते हैं कि कैसे इनके करियर का आरंभ हुआ, राइट। करियर मतलब पॉलिटिकल करियर कह लीजिए। तो पॉलिटिकल करियर कैसे शुरू हुआ, अब जरा उसकी बात करते हैं। देखिए एक अर्थशास्त्री के रूप में देखा गया कि भाई बड़े प्रतिभावान व्यक्ति हैं, तो उस समय विदेश व्यापार मंत्रालय के जो मिनिस्टर थे उनका नाम था ललित मिश्रा। तो सबसे पहले ललित मिश्रा ने इनको अपना सलाहकार के रूप में नियुक्त किया। तो सबसे पहले ये जो है यहाँ पे सलाहकार बनते हैं। अब देखिए 1980 से 1982 यानी ये जो दो साल का समय था, 1980 1982 में ये क्या करते हैं, ये योजना आयोग में एज अ मेंबर ज्वाइन करते हैं, ठीक। फिर क्या होता है 1982 में उस समय जो वित्त मंत्री थे यानी प्रणब मुखर्जी, उन्नीस सौ बयासी यानी वो इंदिरा गांधी का समय, वित्त मंत्री हैं आपके प्रणब मुखर्जी, प्रणब दा, और प्रणब मुखर्जी के मंत्रालय में ये भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर भी बनते हैं और 1985 तक ये इसी पद पर बने रहे। तो आप देखिए कितने की पोस्ट, पहले मंत्रालय में जाना, फिर योजना आयोग का मेंबर बनना और फिर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर भी ये रहे हैं। इसके बाद देखिए फिर पचासी से सतासी तक ये भारत के जो योजना आयोग था उसके उपाध्यक्ष थे। आपको पता है योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता था, होता है आ, मतलब क्योंकि योजना आयोग तो समाप्त हो गया, नीति आयोग आ गया उसकी जगह। खैर नीति आयोग के भी अध्यक्ष आपके प्रधानमंत्री होते हैं, तो योजना आयोग के ये उपाध्यक्ष थे, ठीक है। बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे का जो दौर जिसमें ये अनुदान आयोग यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का नाम यदि आपने सुना हो, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, उसके अध्यक्ष बनते हैं, ठीक। अब यहाँ तक तो रहा कि जो की पोस्ट यानी ब्यूरोक्रेटिक पोस्ट ये देख रहे हैं, राइट, कार्यपालिका के भाग बन रहे हैं। अब क्या होता है उन्नीस सौ इक्यानवे का दौर आता है और उन्नीस सौ इक्यानवे का दौर एक ऐसा दौर था कि कहीं ना कहीं भारत एक बड़े क्राइसिस में घिरा हुआ था। बहरहाल एक चीज़ आपको और बता दें कि जब चंद्रशेखर देश के प्रधानमंत्री थे तो चंद्रशेखर ने भी इनको अपना सलाहकार नियुक्त किया हुआ था, ये उनके समय में भी काम करते थे, इकोनॉमिस्ट थे, राइट। तो उस समय एक जो प्रॉब्लम देश को घेरे हुई थी वो ये थी कि हमारे पास जो फॉरेक्स रिजर्व था यानी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, वो बिल्कुल ख़त्म हो गया था, यानी हमारे पास इतनी कम मुद्रा बची थी जिससे केवल और केवल दो हफ्ते ही हम जो है आयात कर सकते थे। अब देश के पास एक वित्तीय क्राइसिस, ऐसे में इन्होंने चंद्रशेखर को, जो समय तत्कालीन प्रधानमंत्री थे, इन्होंने ये सलाह दी कि हमें जो भारत का सोना है उसको गिरवी रखना चाहिए। तो खैर गिरवी रखा, तो बैंक ऑफ इंग्लैंड में जब गिरवी रखा तो वहाँ से कुछ पैसे तो आ गए, लेकिन ये पैसे इतने पर्याप्त नहीं थे जिससे देश को एक लंबे समय तक चलाया जाता। फिर अगले प्रधानमंत्री बन गए पीवी नरसिम्हा राव। हालांकि पीवी नरसिम्हा राव में हम लोगों ने चर्चा की भी थी इस बात की कि देश में अब इकोनॉमी को कैसे पटरी पे लाया जाए। इसके लिए एक तो पीवी नरसिम्हा राव की जो सरकार भी थी वो कहीं ना कहीं गठबंधन की सरकार थी, तो दो लेवल पे जो राव हैं उनको देश को संभालना था। एक तरफ तो ब्यूरोक्रेटिक रिफॉर्म करने थे और दूसरी तरफ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को भी बनाए रखना था। तो वो एक ऐसे पर्सन को चाहते थे जो ए पॉलिटिकल हो, राइट, जो ए पॉलिटिकल हो और एक तो जिसका कद भी हो कहीं ना कहीं, जो भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत का पक्ष रख सके, राइट, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, इन सब जगह पे बात कर सके। तो ये सारा कुछ चल रहा था। ऐसे में जो पीवी नरसिम्हा राव हैं, कहा जाता है कि उन्होंने जो उनके सचिव रहते हैं उनसे वो बात की कि किसको बनाया जाए। अंत में नाम सामने आता है कि dr manmohan singh को हम वित्त मंत्री बनाएं। अब देखिए किस्सा ऐसा भी है कि dr manmohan singh ने अपने एक इंटरव्यू में ये भी बताया है कि जब मेरे से ये बताया गया कि तुम भारत के वित्त मंत्री बनोगे, पीवी नरसिम्हा राव ऐसा चाहते हैं, तो इनको ऐसा लगा कि ये सिर्फ एक मजाक की बात है, इन्होंने इस पर सीरियस ही नहीं होते। नेक्स्ट डे होकर के फिर से इनको कांटेक्ट किया गया, इनको कॉल किया गया और ये कहा गया कि तुम कर क्या रहे हो, जल्दी से फॉर्मल ड्रेस पहनो और सीधा राष्ट्रपति भवन पहुंचो, क्योंकि वहाँ पे स्वेरिंग सेरेमनी यानी जो शपथ ग्रहण समारोह है वो चल रहा है। खैर इस तरीके से इनका पॉलिटिकल कैरियर कह लीजिए शुरू हुआ। तो ये बनते हैं देश के वित्त मंत्री। अब देखिए इनको कैसा जो है समय मिला है, जिस समय जो भारत है वो बिल्कुल इकोनॉमिक क्राइसिस में घिरा हुआ है। तो बहरहाल जो पीवी नरसिम्हा राव हैं इन्होंने इनको बाकायदा सपोर्ट किया कि देखो तुम्हें किसी तरीके से देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पे लाना है। पीवी चिदम्बरम जो है कहीं ना पी चिदम्बरम सॉरी पी चिदम्बरम ने भी कहीं ना कहीं जो इनकी टीम होती है नरसिम्हा राव की, जिसमें पी चिदम्बरम और आपके dr manmohan singh, ये सारे उसके पार्ट रहते हैं। पी चिदम्बरम ने भी कहीं ना कहीं इनको वास्तुकार माना भारत की अर्थव्यवस्था का, अभी की अर्थव्यवस्था का। और उस समय कहा जाता है कि dr manmohan singh ने बहुत बोल्ड फैसले लिए और ये जो बोल्ड फैसले थे वो इस हद तक थे, कहीं ना कहीं भारत ट्रांजिशन जोन में आ गया था और उस समय ऐसे फैसले लेने लेने का मतलब था कि कहीं ना कहीं सरकार की जो स्टेबिलिटी है वो खतरे में पड़े। जैसे इन्होंने बोला पहले तो लाइसेंस कोटा राज खत्म किया जाए, क्योंकि जब कंपनी में मतलब क्या था लाइसेंस कोटा राज, अगर एक लाइन में समझे तो लाइसेंस कोटा राज का मतलब ये होता है कि कंपनी खुलने के पहले लाइसेंस ले, राइट, फिर कंपनी में क्या उत्पादन होगा ये भी सरकार तय करेगी, कितना उत्पादन होगा ये भी सरकार तय करेगी। अब इस वजह से क्या है कि कोई भी निवेशक भारत में आ ही नहीं रहा था। भारत को अगर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ाना है तो हमें निवेशकों की बहुत ज़रूरत थी। ऐसे में भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसके उदारीकरण की आवश्यकता आन पड़ी थी, निजीकरण की आवश्यकता आन पड़ी थी। दूसरी तरफ यदि हमें लोन चाहिए था आईएमएफ से, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा बैंक से, ठीक है, तो आईएमएफ की जो प्रायर शर्त थी वो यही थी कि किसी भी देश में एलपीजी होना चाहिए, यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन होना चाहिए। खैर ये सारे दौर हुए और भारत की अर्थव्यवस्था को ओपन किया गया, लाइसेंस कोटा राज को ख़त्म किया गया, जो बाहरी निवेश है उनको आकर्षित करने का काम किया गया। यानी अर्थव्यवस्था में क्या उत्पादन करें, क्यों उत्पादन करें, कैसे उत्पादन करें, इससे जो सरकार का पक्ष है वो धीरे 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 कम करना शुरू कर दिया, राइट। कहीं ना कहीं सरकार को एक नाइट वॉचमैन की भूमिका दी गई कि भाई सरकार तुम दखल अंदाजी मत करो कि किसको क्या उत्पादन करना है, सरकार एक लेवल प्लेइंग फील्ड बनाए, उसके बाद थोड़ा सा अपने आप को सेपरेट कर ले, राइट। तो इस तरह की अर्थव्यवस्था का दौर शुरू हुआ जिससे न केवल जो बड़ी कंपनियां जिनके लिए भारत एक बड़ा बाजार था वो भारत की ओर आकर्षित हुई, भारत में निवेश आया, भारत में रोजगार आया और इवन कंज्यूमर्स के पास फ्रीडम ऑफ चॉइस आई कि भाई हमारे पास चुनने के लिए अब बहुत सारी कंपनियां हैं। नहीं तो क्या था कि भारत में कुछ कंपनियों की मोनोपोली थी, वो जैसे चाहते थे जिस हिसाब से चाहते थे दामों को मैनिपुलेट किया करते थे। तो ये इनके कुछ कार्य थे, या कह लीजिए एक मेजर कार्य था भारत की अर्थव्यवस्था को सही दिशा में लेके जाना। खैर, जब ये पीवी नरसिम्हा राव की सरकार समाप्त हो जाती है उन्नीस सौ छियानवे में, तो अटल बिहारी जो है देश के प्रधानमंत्री बनते हैं। हमने ऑलरेडी चर्चा आपके साथ की है कि जब अटल बिहारी देश के प्रधानमंत्री बनते हैं तो इसके बाद ये राज्यसभा में राज्यसभा में सदन के नेता होते हैं। बहरहाल कुछ और चीज़ें भी देख लीजिए कि ये इन्होंने लाइसेंस परमिट राज और ये सब खत्म किया। कहा जाता है कि ये कभी भी लोकसभा से जीत के नहीं आए, ब्यूरोक्रेट थे ना, तो कहीं ना कहीं आपने देखा होगा कि ब्यूरोक्रेट या ias ऑफिसर्स अभी के अभी की बात नहीं करें, नहीं तो फिर अभी तो क्या है कैमरा लेके साथ साथ चलते हैं, नहीं तो कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि ब्यूरोक्रेटिक जो रोल होता है ना वो बिहाइंड द कर्टन होता है, पर्दे के पीछे होता है। ऐसे में लोगों से इनका कोई खासा इंटरेक्शन हो इसकी चांसेस बहुत कम होते हैं। इसीलिए पीपल्स जो पीपल्स हाउस है यानी लोकसभा, इसे कभी नहीं चुने गए। उन्नीस सौ इक्यानवे में असम राज्य की विधायिका द्वारा संसद के ऊपरी सदन यानी राज्यसभा के लिए चुने गए थे। उसके बाद फिर उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार एक, दो हज़ार सात, दो हज़ार तेरह इन सभी में ये जो है राज्यसभा के ही मेंबर बने हुए थे। खैर, इसके साथ साथ ये जो है जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे तो ये राज्यसभा में विपक्ष के नेता थे। ठीक है, उसके बाद कहा जाता है उन्नीस सौ निन्यानवे में दक्षिणी दिल्ली से लोकसभा के लिए चुनाव भी लड़ा था, लेकिन वो जीत नहीं पाए थे, जीतने में असमर्थ थे। और अभी इनके कंट्रीब्यूशन की तो लिस्ट ही शुरू हुई है। और देखिए फिर देश के प्रधानमंत्री बनने का सफर कैसे हुआ। कहा जाता है कि जब चुनाव होते हैं तो ऐसे लग रहा नहीं, मतलब उस तरह की जो कवायद थी उसमें ऐसा नहीं लगता था कि जो है जो एनडीए गठबंधन है, एनडीए गठबंधन मतलब बीजेपी और शिवसेना जो इन लोगों का गठबंधन है वो हारेगा। बहरहाल बहुत सारी बातें थी जहाँ पे कम्युनल पॉलिटिक्स कह लीजिए या बहुत सारी चीज़ें जो उस समय यूपीए, यूपीए यानी United Province Alliance, United Progressive Alliance, जो congress पार्टी जिसके हेड है कहीं ना कहीं ज़्यादा इनकी सीट्स है, इनकी जीत हो जाती है। ऐसे में क्योंकि बहुमत दल की नेता तो फिर सोनिया गांधी थी, आप सोनिया गांधी के नाम को लेके देश में फिर से एक आउटरेजियस माहौल कि जो है सोनिया गांधी का पीएम बनना कहीं ना कहीं ऐसा हो रहा था कि फिर से विदेशों विदेशी हाथों में अपने कमान देने जा रहे हैं, लाइक that way बहुत सारे र्यूमर्स आने लगे। तो खैर कहा जाता है कि सोनिया गांधी ने भारत का प्रधानमंत्री पद लेने से इनकार कर दिया और एकदम अचानक से कह लीजिए कि देश के पटल पर जो नाम सामने आया वो नाम था dr manmohan singh का। अब dr manmohan singh की सबसे खास बात कि जैसे हम लोगों ने समझा कि वो तो एक एकेडमिशियन थे, ब्यूरोक्रेट थे, ए पॉलिटिकल पर्सन थे, तो एक क्लीन छवि वाले जो है साफ सुथरे बेदाग छवि के नेता थे। dr manmohan singh का नाम सामने आया और पार्टी ने घोषणा की कि देश के अगले प्रधानमंत्री जो है dr manmohan singh होंगे। तो फिर इस तरीके से ये पीएम बनते हैं, ठीक है। देखिए इनका जो कार्यकाल है ये हम दो भागों में पढ़ते हैं, दो बार ये जीत के आए हैं, तो दोनों बार अलग-अलग कार्यकाल और दोनों बार इनके द्वारा किए हुए काम, ठीक है। कहा जाता है यूपीए वन ने ऐसे ऐसे काम किए, इस तरीके के काम किए जिसके लिए शायद देश में जो सुधारों की लहर कह लीजिए या देश में अर्थव्यवस्था की दिशा कह लीजिए, देश में परमाणु सुरक्षा की दिशा कह लीजिए, सबको एक गति मिल गई। तो वो क्या-क्या मेजर काम थे as a pm of india, एक एक करके जरा देखते हैं। जब ये पीएम बनते हैं तो उस समय जो पी चिदम्बरम है वो देश के वित्त मंत्री और dr manmohan singh पीएम। कहा जाता है कि जो हमारी देश की इकोनॉमी है वो जीडीपी के हाईएस्ट रेट पे ग्रो करना शुरू करती है। नौ प्रतिशत जो है उच्चतम जीडीपी की वृद्धि भारत ने हासिल की और इसके साथ साथ भारत दुनिया की सबसे तेजी से, दुनिया की दूसरी सबसे तेजी से बढ़ता हुआ अर्थव्यवस्था बन गया। कहा जाता है यदि दो हज़ार आठ का सब प्राइम क्राइसिस नहीं आया होता तो हम डबल डिजिट में ग्रो कर रहे होते, इतनी फास्ट मूवमेंट थी। वो तो दो हज़ार आठ का जब आपको पता है सब प्राइम क्राइसिस और ये सारी चीज़ें हुई, मंदी का दौर आया, तो उसमें हमारी अर्थव्यवस्था थोड़ी डगमगाई, लेकिन कहीं ना कहीं दो हज़ार सात रिकॉर्ड ग्रोथ। इसके बाद देखिए कहीं ना कहीं ये जो देश की तरक्की में अटल बिहारी वाजपेयी ने जो, जो रोडों का सपना देखा था, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है या नेशनल हाईवे योजना, इन्होंने उन योजनाओं को और कंटिन्यू किया क्योंकि ये समझते थे कि देश में यदि इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास होगा तभी देश की अर्थव्यवस्था को एक बल मिलेगा। तो इसीलिए इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके जो काम हमारे देश में पहले से चल रहे थे उसको इन्होंने और कंटिन्यू किया। दो हज़ार पाँच राष्ट्रीय रोजगार, देखिए इसके बाद यही आपका स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, राजमार्ग आधुनिकीकरण जो कार्यक्रम है इसको जारी रखा।
कहा जाता है यूपीए वन का या dr manmohan singh का एक जो सबसे प्रोग्रेसिव काम है उसको कहा जाता है मनरेगा। मनरेगा 2005 आप सब लोग भली भांति परिचित होंगे मनरेगा के नाम से। देखिए उस समय अर्थव्यवस्था में डॉक्टर सिंह ने ये चेक किया कि प्रॉब्लम है कहाँ। ज़्यादातर दिक्कत क्या हो रही थी कि जो गांव के लोग हैं, जो आ, मतलब वहाँ के गांव के रहने वाले लोग हैं, वो क्या करते हैं, शहरों की तरफ पलायन करते हैं। क्यों? ताकि उनको रोजगार मिल जाए। अब शहरों की तरफ जब वो लोग पलायन करते हैं तो इससे क्या होता है कि जो शहर की अर्थव्यवस्था उस पर जोर पड़ने लगता है। कहीं ना कहीं संसाधन तो सीमित ही हैं, तो अर्थव्यवस्था पे जोर पड़ता है। इससे ना केवल शहर में गरीबी बढ़ती है बल्कि गांव में गरीबी जैसी की तैसी बनी रहती है। शहर में गरीबी भी बढ़ती है और महंगाई भी बढ़ती है। दूसरा कि अगर वो लोग शहर में माइग्रेट करते हैं तो उसके पीछे का एक रीज़न है इनकम, और दूसरा रीज़न है शहरों में रहने का, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। देखिए गांव में अच्छी सड़कें नहीं है, पीने के पानी की व्यवस्था नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि लोग माइग्रेट करके शहरों की तरफ आ जाते हैं। ऐसे में ये दोनों ही समस्याएं निपटाने के लिए भारत सरकार लेके आती है मनरेगा प्रोग्राम। इस मनरेगा प्रोग्राम में यहाँ पे लोगों को ये अश्योरिटी दी गई, ये आश्वासन दिया गया कि तुम्हें एटलीस्ट सौ दिनों का रोजगार मुहैया कराया जाएगा। अब सौ दिनों के रोजगार में ये जो रोजगार होगा वो कुशल नहीं, अकुशल श्रम, अकुशल श्रम मुहैया कराया जाएगा। तो जब अकुशल श्रम मुहैया मतलब जैसे कि रोड बनाने का काम है ना, गांव की साफ सफाई का काम, ये सारा काम दिया जाएगा। काम डिसाइड कौन करेगा? तो पहले जैसे याद होगा आपको नेहरू जी के प्रोग्राम में हमने देखा था कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम में क्या काम होता था, ये ias ऑफिसर डिसाइड करते थे। और इसी को लेके बलवंत राय मेहता समिति ने अपनी अनुशंसा दी थी कि जब ias ऑफिसर डिसाइड करेंगे कि काम क्या होना है तो फिर तो गांव वालों की इसमें भागीदारी ही नहीं होगी। डॉक्टर सिंह ने कहा कि किसी भी गाँव में क्या काम होगा ये वहाँ की ग्राम सभा तय करेगी। तो अब ग्राम सभा को भली भांति पता होगा ना कि गांव में तालाब चाहिए या रोड चाहिए, ये उसी हिसाब से काम करेगा। इसीलिए मनरेगा में एक तो लोगों को रोजगार दिया जाएगा सौ दिनों का, और दूसरा क्या होगा कि कहीं ना कहीं क्या काम होगा, रोड बनाने से लेके पुल बनाने, पुल तो नहीं कह सकते, तालाब बनवाने तक, कुएं बनवाने तक जो भी काम होगा वो ग्राम सभा तय करेगी। तो इससे दो चीज़ें, पहला पलायन रुकेगा, लोग शहरों की तरफ कम माइग्रेट करेंगे तो संसाधनों पे दबाव कम पड़ेगा, शहरी संसाधनों पे दबाव कम पड़ेगा, और दूसरी तरफ गांव में ही रोजगार का सृजन होगा तो रोजगार भी मिलेगा और गांव में इंफ्रास्ट्रक्चर भी बन जाएगा। तो कहा जाता है this is a very very progressive step performed by doctor Manmohan Singh, जिसने कहीं ना कहीं देश में जो एक कह लीजिए रोजगार सृजन के वैक्यूम को भरा, देश में इंफ्रास्ट्रक्चर को भी तैयार किया और कहीं ना कहीं लोगों को एक दिशा दे दी कि भाई तुम इधर आगे बढ़ सकते हो। ठीक, तो एक फ्लैगशिप स्कीम हो गई मनरेगा की। 2005 में ही इन्होंने बिक्री कर, पहले हमारे यहाँ सेल टैक्स लगता था, सेल्स टैक्स लगता था, इसी जगह मूल्य वर्धित कर जिसको आप वैट कहते हैं, वैट लागू किया। अभी में आपको पता होगा कि वैट हटा के जीएसटी ला दिया गया ना, goods and services tax. VAT क्या होता है कि जैसे अगर आ, आसान शब्दों में कहें तो जैसे सपोज करो कि मैंने मैंने आ, सपोज करिए आपको गेहूं बेचा, राइट। अब मैंने आपको गेहूं बेचा लेट से दस रुपए में, आप किसी और पर्सन को क्या करिए, आटा बना के दे दीजिए, गेहूं को पीस के दे दीजिए, ठीक। तो पर्सन के पास आटा चला गया। मैंने आपको दस रुपए में बेचा तो आपने उसमें मतलब आटा पिसाने में कुछ ना कुछ काम किया, कुछ वैल्यू ऐड की, उसके बाद उस पर टैक्स लगेगा, हर एक एक एंगल पे टैक्स लगेगा। तो सपोज करो मैंने आपको दस रुपए का आटा बेचा, आपने उसमें पाँच रुपए का श्रम डाल दिया, तो दस पाँच पंद्रह रुपए का हो गया, फिफ्टीन रुपीज़ हो गया। अब फिफ्टीन रुपीज़ पे सरकार टैक्स ले लेते थे, ठीक है। मान लो फिफ्टीन रुपीज़ पे लेट से दस परसेंट भी लिया तो डेढ़ रुपये टैक्स ले लिया। अब वही गेहूं हो गया, मतलब जो आटा हो गया वो साढ़े सोलह रुपए का हो गया। सामने वाले को आपने बेचा तो सामने वाले ने उसमें ब्रेड बना दिया, ब्रेड बनाया तो फिर से उसमें कुछ जो है मूल्य ऐड किया, वैल्यू बढ़ाई। अब जो है मान लीजिए मूल्य बढ़ के बीस रुपए हो गया, अब फिर से सरकार टैक्स खड़ी है तो इस बार सरकार बीस रुपए पे टैक्स ले ले। लेकिन दिक्कत क्या है कि भाई आटे मतलब बीस रुपए पे आप टैक्स ले रहे हैं, जबकि इस पे तो एक बार गेहूं जब था तब टैक्स लगा, एक बार जब आटा बना तब टैक्स लगा, अब जब ब्रेड बन रहा है तो फिर से टैक्स लग रहा है। इसको कहा गया ये तो टैक्स ऑन टैक्स है, मतलब कर का बार बार कर पे कर लग रहा है, इसीलिए जो है मूल्य ज्यादा हो रहा है। डॉक्टर सिंह ने बोला कि पूरे पे टैक्स मत लगाओ, जो वैल्यू ऐड हुई है ना उस पर टैक्स लगाओ। यानी अगर मैंने गेहूं दिया आपको तो आपने जब उसको आटा बनाया तो उसमें वैल्यू कितना लगाया, पाँच रुपए, तो अगले जो लेवल पे टैक्स लगेगा वो पाँच रुपए पे लगाइए, ना कि पूरे पंद्रह रुपए पे, राइट। इससे क्या होगा कि जो है सामान सस्ते हो जाएंगे, और जब सामान सस्ते हो जाएंगे तो उनकी मांग बढ़ जाएगी, और जब मांग बढ़ेगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, और जब प्रोडक्शन बढ़ेगा, मांग आपको पता है डिमांड सप्लाई का रिलेशन है सारा, डिमांड बढ़ा सप्लाई बढ़ी, और सप्लाई बढ़ी तो प्रोडक्शन बढ़ा, यानी प्रोडक्शन बढ़ते ही देश की अर्थव्यवस्था और तेजी से बूम करेगी। तो ना अगला जो इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव इन्होंने लिया वो था आपका मूल्यवर्धित कर यानी वैट। इनकी सरकार द्वारा एक और फ्लैगशिप स्कीम जो पहला यूपीए सरकार लेके आई वो थी NRHM, national rural health mission. National rural health mission जहाँ पे लोगों को क्वालिटी हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करना गवर्नमेंट ने लक्ष्य रखा, और ये इतना अच्छा इनिशिएटिव माना गया कि एक अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं जेफरी सेक्स, जेफरी सेक्स ने इस जो स्कीम की सराहना की, प्रशंसा की, राइट। इसके बाद देखिए एक और फ्लैगशिप काम वो था दो जुलाई दो हज़ार नौ, शिक्षा का अधिकार अधिनियम, right T E R T E, right to education. कहीं ना कहीं हम डीपीएसपी में ये लक्ष्य लेके चले थे कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी, लेकिन शिक्षा लाते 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 दो हज़ार पाँच का समय है, दो हज़ार नौ का समय है, दो हज़ार नौ में बिल लाया गया, बिल पास किया, और सर्व शिक्षा अभियान आपने जो नाम सुना होगा ना, तो कहीं ना कहीं शिक्षा का अधिकार दे देना, यानी शिक्षा के अधिकार को आर्टिकल ट्वेंटी वन ए में जोड़ दिया गया, यानी शिक्षा का अधिकार आपका एक मौलिक अधिकार बन गया।
अब मौलिक अधिकार बना तो इसका मतलब यदि व्यक्ति इन अधिकारों का अभ्यास नहीं कर पाता तो वो डायरेक्ट माननीय सर्वोच्च न्यायालय की शरण ले सकता है। तो शिक्षा का अधिकार भारत में मौलिक अधिकार बनाने वाले आपके डॉक्टर सिंह। इसके साथ साथ देखिए देखिए क्या है कि एक कहावत चलती थी भारत में कि सरकार भेजती है एक रुपए और लाभार्थी तक पहुंचते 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 वो मात्र मेरे ख्याल में ऐसा कुछ था कि दस पैसे ही बचते हैं, ठीक। तो बाकी का पैसा कहाँ गया? कहा जाता है करप्शन में चला गया, बर्बादी हो गई। यानी ज़रूरत है डीबीटी की, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र की, यानी प्रत्यक्ष हस्तांतरण लाभ की, यानी सरकार जिसको लाभ देना चाहती है सरकार उसी को लाभ दे। देखिए इसके लिए दो चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले लाभार्थी की पहचान और दूसरा है लाभार्थी तक पहुंच। लाभार्थी को पहचानोगे कैसे कि ये जो लाभार्थी है यही है, ठीक है, और दूसरा लाभार्थी तक पहुंच, हम जाएं और उसको दे दें। दरअसल होता क्या था, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दे दो या प्रधान को दे दो, उनके द्वारा जो है लाभार्थी तक पहुंचता था, तो लीकेज बहुत ज़्यादा थी। ऐसे में एक फ्लैगशिप स्कीम लाई गई और उस फ्लैगशिप स्कीम के लिए UIDAI यानी भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण की स्थापना फरवरी 2009 में की गई, जिससे क्या हो कि जो लीकेज है लीकेज रुक जाए, गवर्नेंस में सुधार हो। गवर्नेंस मतलब होता है शासन में सुधार, और शासन में सुधार के दो पैमाने, एक जवाबदेहिता बढ़ाना, एक पारदर्शिता बढ़ाना। और इसके लिए UIDAI को एक मैंडेट दिया गया कि तुम लोगों का बायोमेट्रिक लो, और आपको पता है बायोमेट्रिक लोगों के एक जैसे नहीं हो सकते, और उन बायोमेट्रिक के आधार पर लोगों की पहचान सुनिश्चित कर दो। इससे क्या होगा कि पहला काम है पहचान करना, दूसरा है पहुंच करना। तो पहले पहचान यदि सुनिश्चित हो जाएगी तो कम से कम हम पहचान के ये तो देख पाएंगे कि हमें जो सुविधा देनी है वो किसको देनी है। इसीलिए UIDAI यानी आधार कार्ड, UIDAI जो है आधार कार्ड जो हम सब लोगों के पास है, आधार कार्ड बनाने का काम इसको सौंपा गया। हालांकि बाद में बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के केसेस आपने पढ़े होंगे, नहीं भी पढ़े हैं तो कभी हम चर्चा करेंगे आपसे इस बारे में कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने बहुत सारे जजमेंट दिए, निजता के अधिकार और ये सारा कुछ इसी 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 का मुद्दा है। खैर, जो आधार का कॉन्सेप्ट है और जो अभी हम और आप आधार लेके घूम रहे हैं, तो वो UIDAI की देन और UIDAI का गठन dr manmohan singh के समय में। इसके अलावा देखिए जो और फॉरेन मतलब जो इंटरनेशनल रिलेशन में अगर इनका योगदान देखें तो कहीं ना कहीं इन्होंने चीनी राष्ट्रपति हू जिंताओ मतलब इनके समय में चीनी राष्ट्रपति जो हू जिंताओ हैं, हू जिंताओ भारत का दौरा करते हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं जो है इन्होंने भी फिर बदले में एक तो बीजिंग की यात्रा की। इससे जो लगभग चार दशक से हमारे संबंध बंद थे वो और रिवाइव होते हैं। नाथुला दर्रा खोला जाता है, नाथुला दर्रा वापस से खोला गया।
इसके साथ साथ इन्होंने पाकिस्तान से भी डायलॉग बना के रखा, जो इनके पूर्व अटल बिहारी वाजपेयी किया करते थे। ये पाकिस्तान से जो है डायलॉग संबंध बना के रखते थे, तो बिल्कुल वही संबंध भी, मधुर संबंध बनाने की कवायद डॉक्टर सिंह ने भी की। कहा जाता है इनके दौर में भारत ने अफगानिस्तान में बहुत हेल्प की। अफगानिस्तान में आपने, आपको पता होगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे भारत बहुत काम कर रहा है ना, संसद बनाने से लेके वहाँ पे आ, क्या कहते हैं हाईवे बनाने तक इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे काम कर रहा है। तो कहीं ना कहीं डॉक्टर सिंह के समय जो है इसमें और ज़्यादा योगदान देखा गया। अफगानिस्तान वैसे भी हमारा पड़ोसी है और कहते हैं कि हम अपना पड़ोसी नहीं बदल सकते, तो अच्छा है कि पड़ोसी से अच्छे संबंध बनाए जाएँ। तो उस समय जो हामिद कारजाई जो वहाँ के राष्ट्रपति थे, उन्होंने भी डॉक्टर सिंह की बहुत प्रशंसा की, ठीक है। तो इसमें भी इनका सराहनीय योगदान है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया गया, जिसमें कहा था ना खाने का अधिकार, खाद्य सुरक्षा का अधिकार प्रदान किया गया, राइट। और ये भी कहीं ना कहीं एक फ्लैगशिप स्कीम जहाँ पे ना केवल भोजन बल्कि पोषण का भी अधिकार दिया गया है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो है ये पास किया गया है डॉक्टर ये आपके manmohan singh के समय। इसके साथ साथ एक ब्रेक थ्रू हुआ, वो था भारत और अमेरिकी संबंधों में। तो होता क्या है, भारत अमेरिका के बीच इन्हीं के समय में एक असैन्य परमाणु समझौता हुआ है, न्यूक्लियर डील है ये। देखिए कहीं ना कहीं भारत अमेरिका संबंधों में एक कहीं ना कहीं कड़वाहट थी। हमने परमाणु जो है टेस्ट कर लिया था, न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया था। तो इसको लेके जो परमाणु के हम लोगों ने देखा भी था कि हम पे बैन वगैरह भी लग गए थे, हालांकि बाद में बैन हटा लिया गया था। तो खैर परमाणु समझौता भारत के लिए एक इम्पॉर्टेंट एक माइलस्टोन बनने वाला था। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं परमाणु से बिजली बनाना, ठीक है, बिजली बनाना और ग्रोथ के काम करना, इसके लिए ज़रूरत थी यूरेनियम की, राइट। अब आपको पता है कि यूरेनियम इनरिचमेंट करने से ज़्यादा इनरिचमेंट हो जाएगा तो फिर बॉम्ब भी बन जाते हैं। खैर बहुत इंपॉर्टेंट था कि हमें यूरेनियम मिले, तो इसके लिए कहा जाता है कि जब अमेरिकी राष्ट्रपति भारत आते हैं तो राष्ट्रपति भवन में खूब खातिरदारी की, की जाती है अमेरिकी राष्ट्रपति की कि जो है ये परमाणु समझौता हो जाए। एक तरफ तो जो भारत के प्रधानमंत्री हैं वो परमाणु समझौते में लगे हुए थे, यानी manmohan singh चाहते थे कि जल्दी से जल्दी परमाणु समझौता हो जाए जिससे भारत विकास की एक नई इबारत लिखे। इसी समय क्या होता है कि congress पार्टी जिसके नेता थे dr manmohan singh, congress पार्टी को समर्थन दे रही थी वाम यानी लेफ्ट जो पार्टियां हैं, वो जो लेफ्ट पार्टियां हैं उस समय कहीं ना कहीं उनका जो दबदबा है वो बढ़ रहा था। बंगाल में भी वो जीत के आ गए थे। लेफ्ट पार्टियां लगातार इस बात का विरोध कर रही थी कि भारत को परमाणु समझौता नहीं करना चाहिए, ठीक है। मतलब अभी भी आप देखेंगे तो साउथ इंडिया में कुडनकुलम प्लांट और ये सबको लेके हमेशा विरोध होते रहते हैं। कहा जाता है कि उनके वो उनका ऐसा लगता है कि न्यूक्लियर रेस की वजह से या जो आपको पता होगा ना किरणें विकिरण निकलता है उससे उनको हानि हो सकती है। तो खैर उन्होंने इस चीज़ को बहुत बड़ा एजेंडा बना दिया कि भारत परमाणु समझौता नहीं करे।
इधर दूसरी तरफ जो है dr manmohan singh पे भी दबाव पड़ने लगा पार्टी की तरफ से, congress पार्टी की तरफ से कि भाई ऐसा करो, छोड़ ही दो परमाणु समझौता। कहा जाता है कि बिल्कुल अड़ जाते हैं कि नहीं नहीं, भारत को परमाणु समझौता तो करना ही होगा, भारत परमाणु समझौता करेगा तो कहीं ना कहीं हमारे पास विकास के और भी आयाम होंगे, और भी तरह से ग्रो करेंगे। ठीक, अब होता क्या है कि जो लेफ्ट की पार्टियां हैं इन्होंने congress से अपना समर्थन वापस ले लिया। अब ऐसे में तो क्या होता, सरकार गिर जाती। उस समय मुलायम सिंह यादव ने भारत को बचाया, कह लीजिए कि congress सरकार को बचाया। कहा जाता है जो मुलायम सिंह यादव है वो आपके एपीजे अब्दुल कलाम से मिलते हैं और एपीजे अब्दुल कलाम से वो पूछते हैं कि बताओ ये जो न्यूक्लियर डील है वो इंडिया के लिए सही है या नहीं है। तो अब्दुल कलाम ने उनको बताया, जो हमारे एपीजे अब्दुल कलाम पूर्व राष्ट्रपति भी थे, कि नहीं नहीं ये जो है इंडिया के लिए बहुत अच्छा है। तो इन लोगों ने congress पार्टी को बाह्य समर्थन दे दिया, बाहर से समर्थन दे दिया, जिससे जो है पार्टी बनी रही और भारत परमाणु समझौता करने में सफल होता है। तो ये कुछ इनिशिएटिव थे जो डॉक्टर सिंह द्वारा लिए गए जब इनका पहला कार्यकाल था, जब मतलब यूपीए फर्स्ट का कार्यकाल था। दोबारा फिर से चुनाव होते हैं। अब क्योंकि इतने फ्लैगशिप प्रोग्राम लेके आ चुके थे, विकास की जो रफ्तार है बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही थी, ठीक है। तो दोबारा जब चुनाव हुए तो दोबारा चुनावों में पुनः एक बार congress की जीत हो जाती है और जब पुनः congress की जीत हो जाती है तो फिर से प्रधानमंत्री का चेहरा बनते हैं dr manmohan singh. तो दूसरी बार फिर से dr manmohan singh 2009 फिर से बनते हैं भारत के पीएम। अब होता क्या है कि जब ये फिर से दोबारा चुनाव मतलब होता है सोलह अप्रैल 2009 और 13 मई 2009 के बीच में पांच चरणों में पंद्रहवीं लोकसभा के लिए आम चुनाव हुए और नतीजे आए 16 मई 2009 को। लगभग देखिए तो आंध्र प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल, पश्चिम बंगाल, यूपी में मजबूत प्रदर्शन किया संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यानी यूपीए ने, और फिर से पीएम बन गए आपके जो है ये dr manmohan singh. अब हुआ क्या कि जब दोबारा जो है ये congress पार्टी चुन के आती है, यूपीए चुन के आती है, तो दोबारा यूपीए में इतने सारे घोटाले हो गए, इतने सारे स्कैम्स का आपने नाम सुना होगा, two G scam, Commonwealth scam, कोयला स्कैम, राइट। और ये ऐसे घोटाले थे कि देश इतने बड़े शौक झेल नहीं सकता था। जैसे आ, कोयला स्कैम की हम लोग बात करें तो कोयला स्कैम में कहा जाता है कि जैसे देखिए कोयला फील्ड क्या होता है, नीलामी पे दिया जाता है ना, जो ज़्यादा बोली लगाएगा उसको दिया जाता है। कहा जाता है कि सरकार ने नीलामी उलामी तो छोड़िए, जो स्कीम लाई इसका नाम था फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, पहले और पहले पाओ। और इस कंडीशन में उन कंपनियों को टेंडर दे दिया गया, जैसे उसमें नाम है हिंडाल्को का, टाटा का, इन लोगों को टेंडर दिया गया, जिससे सरकार को लगभग 1.86 लाख करोड़ रुपीस का जो है लॉस हुआ। ठीक, कैग की रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ कि नीलामी करते तो हमें ज़्यादा पैसा मिलता और 1.86 लाख करोड़ का जो नुकसान हो रहा है सरकार को, इसका मतलब जानबूझ के, क्या पता, मतलब कैग की रिपोर्ट ऐसा कहती है कि जानबूझ के किए हुए ये सारे घोटाले हैं। इसके साथ साथ हमने देखा था आ, कॉमनवेल्थ घोटाले के बारे में। कैग अगर आपको पता हो तो कैग को जो है आर्टिकल 148 में संवैधानिक पद मिला हुआ है, संवैधानिक पद है आपका कैग, और कैग अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को देता है, राष्ट्रपति उसको पब्लिक अकाउंट कमेटी में रखाती है, राइट। तो कैग की रिपोर्ट में कॉमनवेल्थ घोटाले का भी जिक्र किया गया कि दिल्ली में कॉमनवेल्थ घोटाला हुआ, जिसमें कॉमनवेल्थ में क्या होता है आपको पता है कि जो आ, मतलब ब्रिटेन की क्वीन रहती हैं वो जिस भी देश को लेकर मतलब करना होता है ना अपना कॉमनवेल्थ गेम, उसको वो बैटन सौंपती हैं। कहा जाता है कि प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जो हमारी ऑनरेबल प्रेसिडेंट थी उस समय की, उनको इधर बैटन सौंपा जा रहा था कि कॉमनवेल्थ गेम होंगे, और कॉमनवेल्थ गेम जो है खेल गांव में होने वाले थे। और इस जो गेम का पूरा आयोजक था, आयोजन करता थे, वो थे सुरेश कुलमाड़ी। और कहा जाता है गेम शुरू होने के बस एक महीने भी बचे थे और यहाँ पे किसी भी तरह की कोई तैयारी नहीं थी। इवन बीबीसी, जो आपने मीडिया का नाम सुना होगा, बीबीसी रिपोर्ट्स जो आती है, उन्होंने तो कई सारी फ़ोटो इंटरनेट पर डाल दी थी जहाँ पे जो कमरे थे उसमें पान की पीगे पड़ी हुई थी, गंदगी पड़ी हुई थी। खैर इधर जो है ब्यूरोक्रेटिक बयानबाजी हुई जा रही थी, एक महीना बस गेम को बचा था। जैसे तैसे जब गेम खत्म हुए तो इधर जो है जांच भी चली रही थी, जिसमें ये पाया गया कि जो टॉयलेट पेपर्स होते हैं ना 200 400 के, वो भी 1000 यानी 3000 4000 में खरीदे गए। दैट मीन्स ये कहीं ना कहीं जो टेंडर देने का काम था सरकार ने, वो कहीं ना कहीं इसमें पारदर्शिता नहीं रखी गई, सुचिता नहीं रखी गई। कहा जाता है कि जो छोटे छोटे जो चेयर्स होती है प्लास्टिक की चेयर, उसके दाम हजारों में दिखाए गए, राइट। तो धन का भरपूर घोटाला या इस तरीके का घोटाला कि इतना बड़ा शौक भारतीय अर्थव्यवस्था को कि देश की अर्थव्यवस्था बिल्कुल चरमरा गई। और ये वो रीजंस थे, ये वो रीजंस थे कि जब दोबारा चुनाव होते हैं तो हर किसी को दरकार थी कि नहीं नहीं अब देश बदलना होगा, देश को नया करना होगा, देश को रिजुविनेशन की ज़रूरत है। और इस बार डॉक्टर सिंह चुनाव हार जाते हैं और या कह लीजिए कि यूपीए सरकार ही गिर जाती है, दोबारा फिर congress की सरकार नहीं बनी और इस बार देश को एक नया चेहरा मिलता है नरेंद्र मोदी के रूप में। तो नरेंद्र मोदी बनते हैं देश के अगले प्रधानमंत्री और जो dr manmohan singh हैं तो फिर उसके बाद ये चुनाव हार जाते हैं। पुनः देखिए 2019 में ये असम राज्य से पुनः प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे से 2019 तक लगातार ये असम राज्य से आ, मतलब जो है प्रतिनिधित्व कर रहे थे। और जब भी प्रतिनिधित्व किया है तो राज्यसभा से ही किया है, अपर हाउस से किया है, कभी भी लोअर हाउस यानी लोकसभा के ये मेंबर नहीं बन पाए हैं। खैर इनका कार्यकाल प्रधानमंत्री के रूप में इनका कार्यकाल यहीं तक था। लेकिन यदि आ, कहीं ना कहीं योगदान की बात करें तो देश में एक ब्रेक थ्रू स्कीम मनरेगा लाने वाले, जो अमेरिका के साथ परमाणु समझौता है वो, इवन UIDAI यानी आधार कार्ड, राइट, और नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन, ये कुछ ऐसे काम हैं जो कहीं ना कहीं देश के लिए, देश की अर्थव्यवस्था के लिए, देश की वित्तीय व्यवस्था के लिए, इवन राज व्यवस्था बनाने के लिए बहुत क्रूशियल रहे, बहुत इंपॉर्टेंट रहे। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे होंगे जितने सुधार उतनी ही गड़बड़ियाँ, कुछ ऐसा दौर रहा। हालांकि इनके बहुत आलोचना भी हुई, कहा जाता है लाल कृष्ण आडवाणी इनको एक वीक prime minister कहा करते थे कि एक कमजोर प्रधानमंत्री हैं। इसके साथ साथ प्रशंसक प्रशंसकों की भी कमी नहीं है, लोगों ने बहुत प्रशंसा भी की है dr manmohan singh की। खैर आप बताइएगा कि आप प्रशंसक हैं या विरोधी हैं। खैर प्रधानमंत्री कार्यकाल के बाद अगर देखें तो 2014 से अभी तक ये इनको 2010 में अगर देखें तो फोर्ब्स की विश्व के सबसे शक्तिशाली लोगों की सूची में इनको 18वां स्थान दिया गया है। 2014 से फिर ये लोकसभा के लिए जब 2014 में 16वीं लोकसभा हुई तो उन्होंने चुनाव भी नहीं लड़ा, प्रधानमंत्री पद से जब इस्तीफा ही दे दिया था और उसके बाद पूरा कार्यकाल डॉक्टर नरेंद्र मोदी जी के हाथ में चल रहा है, राइट। और फोर्ब्स ने इनको मजबूत प्रधानमंत्री या कह लीजिए अठारहवां सबसे योग्य पीएम कहा। लोगों ने बड़ी भूरी भूरी प्रशंसा भी की, विश्व स्तर के नेताओं ने भी प्रशंसा की। इसके अलावा बहुत सारी यूनिवर्सिटीज से इनको मानद उपाधि भी मिली हुई है, वो उसमें से कश्मीर यूनिवर्सिटी भी एक है, ठीक है। और हमने देखा कि जो एकेडमिक रिकॉर्ड है इनका, जो एकेडमिक कैरियर है वो भी बहुत ही शानदार। रिजर्व बैंक का भी अनुभव, योजना आयोग का भी अनुभव, वित्त मंत्री का भी अनुभव और देश के प्रधानमंत्री का भी अनुभव, तो इन सारे अनुभवों को समेटे हुए एक विकास की रफ्तार में भारत अब आगे आ चुका है और अब देश की बागडोर हमारे आज के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथ में। तो नरेंद्र मोदी जी का कार्यकाल, यानी देखिए ना, हम pm Express लेके चले थे जवाहरलाल नेहरू से, अब हम अगले स्टेशन पे पहुंचने ही वाले हैं, नरेंद्र मोदी स्टेशन पे, और फिर हम देखेंगे कि नरेंद्र मोदी कार्यकाल क्या रहा और उसका आकलन आज के भारत तक हम करने वाले हैं, ठीक है। तो आ, इसी के साथ हम आज का सफ़र यहीं पे रोकते हैं, फिर आपसे मिलना होगा हमारे आज के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ। Thank you so much all of you for joining and have a very nice day ahead.